नमस्कार मित्रों, आज आपके साथ एक आनंद बढ़ाने वाला समाचार साझा कर रहा हूं। भारत पाकिस्तान सीमा अटारी बॉर्डर, जिसे पूर्व में वाघा बॉर्डर कहते थे, वहां पाकिस्तान के झंडे से भी ऊंचा भारत का तिरंगा लहरा रहा है। विशेष सर्विलांस तकनीक से सुसज्जित यह ध्वज सरहद पर निगरानी में हमारे जवानों की भी सहायता करेगा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने 19 अक्टूबर को अटारी बॉर्डर पर स्वर्ण जयंती द्वार के सामने देश का सबसे ऊंचा तिरंगा फहराया है। पहले भी यहाँ 360 फीट ऊंचे ध्वज स्तंभ पर विशाल तिरंगा फहराता था, जिसे वर्ष 2017 में स्थापित किया गया था। प्रत्येक युद्ध में पराजय का सामना करने वाले पाकिस्तान ने भारत को नीचा दिखाने के लिए 400 फीट ऊंचे पोल पर अपना झंडा फहरा दिया। ऐसा करके पाकिस्तान ने सोचा होगा कि अब भारत का झंडा सदैव पाकिस्तान के झंडे के नीचे रहेगा, परंतु पाकिस्तान भूल गया कि यह नया भारत है। पाकिस्तान को इस मनोवैज्ञानिक युद्ध में भी विजय नहीं मिलनी थी। भारत का ध्वज पाकिस्तान के झंडे के नीचे लहराए यह किसे बर्दाश्त होता। अंततः केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की पहल पर भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने साढ़े तीन करोड़ रुपए में अटारी बॉर्डर पर 418 फीट के नए ध्वज स्तंभ को स्थापित किया, जिस पर फहरा रहा है हमारा प्यारा तिरंगा। अब दूर से ही ऊप, सबसे ऊपर नीले गगन में शान से लहराता हुआ दिखाई देता है। उल्लेखनीय है, अटारी पर फहरा रहा तिरंगा अब देश में सबसे ऊंचा तिरंगा हो गया है। इससे पहले कर्नाटक के बेलगांव में देश का सबसे ऊंचा तिरंगा 360.8 फीट पर फहराता था, फहरा रहा है अभी भी। पिछले दिनों सितंबर में, 4 सितंबर को जब मैं अटारी बॉर्डर पे गया तो वहां भारत का ध्वज नहीं पाकर थोड़ा अजीब लगा था। अटारी बॉर्डर की ओर बढ़ रहा था तो दूर से ही पाकिस्तान का विशाल झंडा आसमान में फहराता हुआ दिख रहा था। तो मन में सोचता था कि मेरा तिरंगा कहाँ है, अपने तिरंगे के बिना ये आसमान सूना लग रहा था। अटारी बॉर्डर पर पहुंचकर मैंने सबसे पहले वहां के सैनिक बंधुओं से पूछा कि यहाँ पाकिस्तान का इतना बड़ा झंडा फहरा रहा है जो भारत में भी बहुत दूर तक दिखाई दे रहा है, जबकि हमारा ध्वज खाली पड़ा है, हमारे ध्वज स्तंभ खाली पड़े हैं। तब उन्होंने पाकिस्तान की चालाकी के बारे में बताया और कहा कि हम पाकिस्तान के झंडे के नीचे अपना राष्ट्रीय ध्वज कैसे फहरा सकते हैं। आप जब अगली बार आओगे तो यहाँ सबसे ऊंचा और बड़ा भारत का ही झंडा फहराते हुए पाओगे, फहरते हुए, लहलहाते हुए पाओगे, जो भारत में ही नहीं अपने अब तो पाकिस्तान में भी अपनी छाप छोड़ेगा। इस 418 फीट ऊंचे पोल पर जब भारत का झंडा आसमान से बातें करेगा तो आपकी छाती 56 इंच की हो जाएगी।